हलो फ्रेंट्स, वेलकम टो एडी हल्प लाइन, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा हेल्चेनी डिजिटाल वेट मेशिन का वारिंटी किस तरह से ओनलाइन रेजिस्टर किया जाता है देखिए इस प्रोड़क्ट को मैंने एमाजन से ओनलाइन पर्चेस किया था और इसका एक आनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो अल्रेडी चैनल में है अगर आप पहले आनबॉक्सिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा प्रोड़क्ट का जो बॉक्स है यहाँ पर आप देख सकते हैं वारिंटी रेजिस्टर करने के लिए टोटल तीन प्रोसीडियोर दिया हुआ है मिसकल के थूरू भी कर सकते हैं वाट्सेप के थूरू भी आप कर सकते हैं और ऑनलाइन फॉर्म भी लाप करके भी कर सकते हैं उसके अलाबा यहाप एक sticker chip का हुआ है, जहाप एक scratchable portion है, उसे scratch करके आपको एक युणी code मिलेगा, उस code को आपको एक number दिया हुआ है, और आप SMS के थुरू आप भेश सकते हैं, और यह जो code है, यह contest के लिए है, अगर आपका जो code है वो लाकी निकला, तो मांत के end में एक contest हो separately SMS के थुरू code सेंड करने की ज़रूरत नहीं है, यहाप ए product के साथ जो user instructions का booklet आया है, उसके last page में भी आप देख सकते हैं, वो सारे option, miss call दे के भी रिजिस्टर कर सकते हैं, और यहाप जो scratch code दिया था, उसका mention है, last में यह जो एक whatsapp number है, इसमें आपका जो bill है या फिर invoice है, उसका copy send करके भी कर सकते हैं, देखिए यह जो bill box में आता है, उसका condition ठीक ठाक नहीं रहता है, तो इसलिए एक proper PDF format में bill download करना होगा आपको, अगर आप flip card से purchase करते हैं, तो mail में ही आपको जो invoice से उसका copy send किया जाता है, लेकिन Amazon से अगर purchase करते हैं, तो आपको अलग से download करना ह और Amazon एप से PDF format में invoice download करने के लिए आपको your order section में जाना होगा, या पर जाने के बाद, जिस product का bill आप download करना चाते हैं, उससे select करना होगा, मैं इस product का bill download करना चाता हूँ, इसलिए इससे select करना होगा, select करने के बाद थोड़ा नीचे अगर आप scroll करते हैं, तो आपको download invoice का एक option आएगा, इस पे click करना है, देखिए ये है ओ option, इस पे click करने के बाद, यहाँ पे दो option आएगा, invoice और warranty, यहाँ से आपको invoice पे click करना है, उसके बाद download warranty पे click करना है नीचे, इसके बाद download होगा है, video format में bill या फिर invoice, वो open होगा यहाँ पे, यह है वो bill आप देख सकते हैं, और invoice में भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो product का description है, वो आप यह लिखा हुआ है with 3 year warranty, लेकिन product box में लिखा था 24 months warranty, एक्चुल में आपको 3 साल का ही warranty मिलेगा, अगर आप online form फिलाप करते हैं warranty के होगा, जैसे कि order number जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, order date, उसके बाद आपको चाहिए होगा invoice number और invoice date, यह सरा information आप कहीं पर note कर सकते हैं, या फिर इस PDF फाइल को आप minimize करके रखिए, और बाद में यहाँ से directly copy करके एक-एक information, जो online page है, वहाँ पे directly paste कर सकते हैं, अब health genie का जो website है, उसे जानने के लिए, इस box में QR code है, उसे QR code scanner के मदद से scan कीजिए, तो आपको result में health genie का जो official website है, उसका link मिल जाएगा, या फिर आप directly Google पर जाके type कर सकते है, health genie, तो भी आपको यह website मिल जाएगा, देखिए, website open करने के बाद यहाँ पे एक question आए, आपको जो code है वो मिला है या नहीं है, और उस code का नामबर देने के लिए आपको एक जगा है, जहाँ पे आप 12 digit का नामबर एड कर सकते हो, तो उसके लिए यह जो code है, उसे scratch करना होगा पहले, देखिए, यहाँ पे scratch करने के बाद जो unique code है, वो देख लिया है हमने, चलिए, आप health genie का ज यह website टाइप भी कर सकते हैं, पेज पे लिखा हुआ है, वारंटी, प्लिस रेजिस्टर विदिन 30 days to activate वारंटी आप मिस कॉल के थूभी कर सकते हैं, इस नमबर पे, जास्ट आप एक मिस कॉल करेंगे, और उसके 24 से लेके 48 आवार के अंदर, जो company का representative है, आपको कॉल करके सा WhatsApp में जाके open होगा, आप वहाँ पे जाने के पाथ, जो PDF format में invoice अपने download किया है, या फिर जो box में भी लाया था, उसका photo click करके send कर दीजिए, उससे भी आपका काम हो जाएगा, लेकिन हम यहाँ पे online जो procedure है, और follow करेंगे, देखिए, यहाँ पे सबसे पहले एक question है, did you receive the unique code, अगर आपने code receive किया है, तो yes पे click किजिए, और यहाँ पे देख सकते है, total 12 boxes है, जिन में आपको जो 12 visit का unique code है, और डालना होगा, देखिए, यहाँ पे एक एक करके, मैंने 12 visit का code था, और डाल दिया है, उसके बाद आपको और भी कुछ information है, यहाँ पे feel करना होगा, जैसे क आपका mobile number, email id, order number, order date, invoice number और invoice date, order number, invoice number, यह सारा information आपको जो PDF format में feel है, उस पे भी मिल जाएगा, या फिर box में जो feel आया था, उसमें भी मिल जाएगा, देखिए, मैंने सारा information यहाँ पे feel कर दिया है, देखिए, यह सारा information feel करने के बाद आपको जो PDF format में invoice है, उपलोड करना होगा, अपलोड करने के लिए यहाँ पे choose file पे क्लिक करना होगा, और यहाँ पे आप maximum 1MB तक file अपलोड कर सकते हैं, image या फिर PDF format में, हमारे पास PDF format में है, इसलिए choose file में जाके, जहाँ पे हमने save किया है, वहाँ से उस invoice को सिले करना होगा, देखिए, यहाँ पे save करिया है हमने, आप यह अपलोड होगा, उसके बाद आपको स्रेप यहाँ पे activate warranty पे क्लिक करना होगा, देखिए, हमारा जो form था, वो successfully submit हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, congratulations, your product is original, thank you for buying Hellgeny weighing scalp from Amazon, your warranty request is being forwarded, we will update you about your request soon through an email, इसके बाद आपको एक email के तुर एक confirmation मिल जाएगा, बाद में Hellgeny का जो representative होए, वो आपको call करके, जो आगे का process है, वो complete कर देंगे, इसके बाद आपने जो email ID डाला था यहाँ पे, उस पे confirmation आ जाएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है, जो warranty registration के लिए हमने अपलाई किया था, उसका details concern department में भेज दिया गया है, इसके बाद वहाँ से आपको call किया जाएगा, इसके बाद का जो section है, वहाँ पे मेरे साथ जो conversation हुआ था, customer क्यार का वहाँ आप सुनिये, Hello, very good afternoon, I'm calling from hellgene.it, Yes, sir, आपने च्टड़क लिया है Amazon से weight machine, हाँ जी लिया है, उसकी तीन साल की warranty activation के लिए call है, आप अपन करके च्टड़क का नाम confirm कर दीजी एक बार, जैनी डिजीटल weight machine for body weight, ओके, आपकी जो email ID है, वहाँ अट्ड़रेट e-mail.com, आपको तीन साल की warranty मिलती है, तीन साल warranty में प्रड़क डामेज होता है, तो उसकी पर warranty मिलती है, अधरवाइस कोई भी issue होता है, आप हमें direct call करके अपने warranty claim कर सकते हैं, इसी नमबर के, तो आपने प्रड़क खरीदा होगा, तो आपको रिपेयर की warranty मिली होगी, तो आपको यहाँ से रिप्लेस्मेंट की warranty दी जा रही है, तो जो seller है, वो आपको तीन साल में प्रड़क रिप्लेस करने की warranty दे रहा है, तो आप तीन साल में कभी भी प्रड़क रिप्लेस कर सकते हैं, नए प्रड़क के साथ, तो इसी के पाने के लिए आप एक मिनिट के लिए अपने आमज़ोन आप ओपन की दिए, ओपन कर लिए आपने, ओपन करने की बाद प्रड़क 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 जैसी ओपन हो जाए, नीचे की तरफ जाईए, वहाँ पर आप्शन आएगा, राइक टे प्रड़क रिव्यू, क्लिक करेंगे, तो आपको रेटिंग करना है, नीचे आड़े टाइटल में अपना नाम लिखना है, और सबसे नीचे आड़े रिटन डिवी में छोटा सा कमेंट लिख दीजिए, गुट और समिट कर दीजिए, तो समिट करने के बाद, आपको और तीन साल की रिप्लेस्मेंट वारंटी मिल जाएगे, अब आप मैनिफेक्टिंग डिफेक्ट पर अपना प्रोड़क रिप्लेस्ट कर सकते, चाहिए, और उसमें एक कोड दिया था, यूनिक कोड, मतला कोड अगर सिलक्ट होता है, तो मंत के एंड में आपको ट्रेड मिलता है, कमपनी के तरफ के, तेक्ट है, फैक्ट है? इस वनलोचा तैैंग ओता, अर उसमेडिवाइक्टी का का कॉन्फरिमेशन URL आप देख सकते हैं, लेखा हुआ है निखा हूआ है और नीचे पुरा डिटेल से आप देख सकते हैं देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है वारेंटी फॉर थ्री यार्स यानि आपका पार्चेस इनवास पर जो डेट रहेगा उस देन से ही आपका थ्री यार्स का वारेंटी स्टार्ट हो जाएगा और वारेंटी क्लीम करने के लिए आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं और अगर आप चाहे तो ऑनलाइन फॉर्म फिल करके भी वारेंटी क्लीम कर सकते हैं और ऑनलाइन किस तरह से किया जाता है क्लीम वह में वीडियो के लाग सेक्शन में आपको दिखाऊंगा देखिए मैंने तो online form फिलाप करका warranty extension दिखा दिया है अगर आप चाहे तो whatsapp पे भी कर सकते हैं पहले आपको ये जो whatsapp number box पे दिया हुआ रहेगा इसे save करना है उसके बाद उसमें जाके आपका जो इन्वाय से उसका copy send कर देना है देखिए मैंने जो copy download किया था वो मैंने यहाँ पे send कर दिया है और इसे send करने के दो या तीन दिन बाद आपको इसका जो reply है वो मिलेगा यहाँ पे आप देख सकते हैं देखिए यहाँ पे मैं स्रेप आप लोगों को देखाने के लिए WhatsApp के जरिये किस तरह से warranty activation किया जाता है यह दिखा रहा हूँ लेकिन आपको स्रेप एक प्रोसेस फॉलो करना है या फिर WhatsApp से ही कीजिए या फिर online कीजिए या फिर स्रेप मिस कॉल से भी कर सकते है लेकिन इन तीनों केस में आपको warranty call के लिए वेट करना है जहाँ पे customer care से आपको call किया जाएगा और call करने के बाद क्या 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 करना होता है यह अपने अल्वरी सुन लिया है customer care से मेरा जो conversation था वो warranty call आने के बाद जो warranty confirmation है वो मेल में मुझे पहले ही मिल चुका है और क्यूंकि मैंने WhatsApp से भी ट्राइ किया था इसलिए यहाँ पे भी confirmation आ चुका है your warranty has been activated warranty register होने के बाद अगर कोई complaint है या फिर क्लेम करना चाते है warranty तो आप इस नंबर पर डिरिक्ली कॉल कर सकते है और अगर आप चाहे तो ऑनलाइन भी warranty के लिए क्लेम कर सकते है इसलिए आप एक complaint करने का एक section है जहाँ पर हमने रेजिस्टर किया था warranty उसके ठीक नीचे यहाँ पर आके आपको कुछ details फिल आप करना है जैसे कि आपका नाम email id, mobile number, product category आपने product कौन सा पोडल से purchase किया है product क्या है यह सरा चीज सिले करने के बाद आपको invoice upload करना है यहाँ पर और invoice का number भी type कर देना है उसके बाद नीचे आपके complaint type आपको सिले करना है और उसके ठीक नीचे एक description box है यहाँ पर आपका क्या problem ही यहाँ कौन सा product खराब हुआ है यह type करके submit कर देना है और उसके बाद 24 से लेके 48 hours के अंदर आपको call आ जाएगा और अगर यह procedure थोड़ा complicated लग रहा है तो आप जो number में ने दिखाया था 011 से start होता है उस number पे directly call करके भी आपका warranty claim कर सकते हो और इसके नीचे warranty related और भी कई सारा information है आप यहाँ पे वीडियो को पॉस्ट करके यह सारा information देख सकते ह और जो unboxing और review वीडियो मेंने किया था हेलजीनी डिजिटाल वइंग मेशीन का आप पहले देख लीजिए उसे देखने के लिए उसका link आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगा और end screen में भी आपको उस वीडियो का link मिल जाएगा और अगर आप भी हेलजीनी का यह जो digital व मुझे थोड़ा odd लगा जब मुझे warranty के लिए call किया गया customer care से तब बोला गया था कि आपको open किजिए 5 star rating डाली है यह थोड़ा odd लगता है क्योंकि product को use करके देखना है customer को बाद में अगर अच्छा लगता है ता आप customer rating डालता है 5 star या 4 star भी हो सकता है लेकिन instant बोलना कि आ अगर आपको लगता है आप तब नहीं डालेंगे बाद में डालेंगे यह फिर रेटिंग नहीं डालना चाते तब भी आपको warranty मिलने में कोई problem नहीं होगा क्योंकि rating डालना mandatory नहीं है warranty के लिए अगर mandatory होता तो website पे इसका mention होता वीडियो को लाज तक दिखने के लिए धन्य आप